कॉर्पोरेट में हम बात करेंगे 1999 में शुरू हुई कंपनी nazara technologies, करीब 5400 करोड़ रुपए के मार्केट कैप की कंपनी है। Diversified gaming and sports media platform है, जैसा आप जानते हैं। वेल, आज ये कंपनी हमारे रडार पर क्यों है? वेल, कल ही कंपनी ने भारत और ग्लोबल बाजारों के लिए new game publishing division launch करने का ऐलान किया। एग्जैक्टली ये क्या है, आ, इसके ज़रिए कंपनी का जो कहना है हाई क्वालिटी गेम्स लॉन्च करेगी, एग्जैक्टली कैसे होगा वो, इस वर्टिकल में कंपनी कितना निवेश कर रही है, इससे क्या रिटर्न्स आने वाले हैं, ये सब जानने के लिए चलते हैं इस वक्त कंपनी के joint MD and CEO Nitish Mittersain हमारे साथ शो में जुड़ रहे हैं। नीतीश, गुड आफ्टरनून। सबसे पहले ये जो बड़ा अनाउंसमेंट आया है आपकी तरफ से, ये हमारे दर्शकों को समझाइए, ये जो new game publishing division Nazara publishing के लॉन्च करने के पीछे क्या वजह है, इसका क्या मायने है कंपनी के लिए और इसमें कितना आप इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं?
जरूर। तो आज के दिन हमारे देश में कई नए नए डेवलपर्स आ रहे हैं, गेम डेवलपर्स आ रहे हैं, एंटरप्रेन्योरियल एक्टिविटी काफी है और गेमिंग एक बड़ी अपॉर्चुनिटी बन रही है हमारे कंट्री में। तो काफी नए एंटरप्रेन्योर्स जो गेमिंग कंपनी चालू कर रहे हैं, नए नए गेम्स बना रहे हैं, उनको सपोर्ट चाहिए रहता है कैपिटल में, गेम डिजाइन में, यूजर एक्विजिशन में और जनरल मेंटरशिप में। तो ये सब हम नज़ारा के द्वारा एक पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म बना के उनको सपोर्ट करेंगे। इस तरीके से हम काफी अच्छे गेम जो ग्रास रूट लेवल पे गेम डेवलपर्स बना रहे हैं उनको पूरे कंट्री में भी ला पाएंगे, hundreds of millions of users के पास ला पाएंगे और इंटरनेशनल भी ले जा पाएंगे। तो एक मेक इन इंडिया अपॉर्चुनिटी भी बहुत बड़ी है और इसीलिए हमने ये नज़ारा पब्लिशिंग लॉन्च करा है।
ओके, इसके स्टेटिस्टिक्स या नंबर्स हमें थोड़ा समझाइए, किस तरीके के रिटर्न्स इसके आपके कंपनी को मिल सकते हैं, इसका मार्केट जो आपने बताया, जिस क्या साइज़ एंड स्केल पर हम इसको देख सकते हैं, इसमें मार्जिन्स किस तरीके के हैं, फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस इसके क्या दिख रहे हैं आपको?
देखिए, अभी हमने जो अनाउंस करा है इसमें हम एटलीस्ट एक करोड़ रुपया हर डेवलपर या हर गेम पे इन्वेस्ट करेंगे और हमारे अगले 18 महीने में टोटल 20 गेम लॉन्च करने का प्लान है। तो इससे आपको एक अंदाजा आएगा कि हम इसमें कितना इन्वेस्ट करेंगे। थोड़ा फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस के लिए अर्ली है, अभी हम खाली मार्केट को सीड कर रहे हैं, अर्ली स्टेज पे डेवलप कर रहे हैं। इसका रियल बेनिफिट हमें एक साल दो साल में मिलना चाहिए।
ओके, सो अभी एक छोटा इन्वेस्टमेंट है, एक दो साल में इसका रिटर्न आप देख पाएंगे। इसमें मार्जिन सर किस तरीके के मिलते हैं आपको?
जो गेमिंग बिजनेस है उसमें काफी अच्छी, अगर आपका गेम अच्छा चलता है, अगर पॉपुलर होता है, आईपी अच्छी बनती है, तो उसमें काफी अच्छे मार्जिन बन सकते हैं, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस परसेंट के मार्जिन बन सकते हैं। पर वो गेम से गेम पे डिपेंडेंट रहता है। कोई गेम अच्छा चलेगा, कोई गेम बिल्कुल ही नहीं चलेगा। तो एक एक्सपेरिमेंटल फेज के बाद हमें समझ में आएगा कि स्टेडी स्टेट पे क्या मार्जिन्स बन सकते हैं इस बिजनेस में।
ओके, तो थोड़ा too early to say, but आप कह रहे हैं पंद्रह से पच्चीस परसेंट तक के मार्जिन आइडियली अगर अच्छा गेम होता है तो बन सकते हैं उतने, डिपेंड्स ऑन गेम किस तरह से रिसीव होता है। ओके, uh, uh, जो ऑनगोइंग इंटरेक्शन है between a game developer and a publisher in India, यहाँ पर नज़ारा पब्लिशिंग कैसे फिल करेगी गैप?
देखिए, जो गेम डेवलपर रहता है, जैसे मैंने अभी बताया था, उन्हें एक तो कैपिटल, यंग जो नए गेम डेवलपर्स हैं, एक तो उन्हें कैपिटल की जरूरत रहती है अच्छा गेम बनाने के लिए, उसमें इन्वेस्ट करने के लिए। दूसरी बात है, उनको एक गाइडेंस चाहिए रहता है experts के थ्रू, गेम डिजाइन पे, गेम ग्राफिक्स पे, क्वालिटी एश्योरेंस पे, और मेंटरशिप की जरूरत रहती है। और फिर कस्टमर को कैसे अपने गेम पे लेके आए, यूजर एक्विजिशन कैसे करें, ऐप स्टोर्स पे डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करें, लाइव ऑपरेशंस गेम पे कैसे चलाएं, ये सब की सपोर्ट रहती है। तो हमारा जो नज़ारा पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म है, इसके द्वारा हम ये सब सपोर्ट डेवलपर को देंगे एंड टू एंड। आप सोच सकते हैं एक 360 डिग्री पब्लिशिंग सपोर्ट सिस्टम है। इससे डेवलपर्स को, इंडियन डेवलपर्स को स्पेशली काफी फायदेमंद होनी चाहिए।
ओके, और थोड़ा सा मैं वापस आपसे ये जानना चाहूँगी कि जो आपने इन्वेस्टमेंट्स की बात की, अबाउट वन करोड़ आप करेंगे हर गेम पर और बीस करीब गेम्स आप यहाँ देख रहे हैं जहाँ इन्वेस्टमेंट टू स्टार्ट विद होगा। इसमें आप रिटर्न जो मिलेगा आपको, आप कह रहे हैं वो एक दो साल में मिलेगा, ये रिटर्न हम कितना एक्सपेक्ट कर लेंगे on each game if it works out to? आपका वर्स्ट केस सिनेरियो इसमें रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या आपने मान माना है when you have you know made this plan?
देखिए, गेमिंग बिजनेस में जो गेम बड़ा हिट हो जाता है उसके रिटर्न रिटर्न्स बहुत ज्यादा हो सकते हैं, बट वो प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल रहता है। हमारा अभी फाइनेंशियल प्लान जो है इसके लिए, अ, हमें एक बेसिक रिटर्न तो जरूर मिलेगा हमारे इन्वेस्टमेंट में, अपसाइड काफी हो सकती है जो गेम पॉपुलर हो जाए। पर हमारा स्ट्रैटेजी जो है खाली फाइनेंशियल गेन के लिए नहीं है। इंडिया में नज़ारा का एक पोजिशनिंग है as India's largest gaming company. Grass root पे सारे डेवलपर्स के साथ कनेक्ट करना, उनके साथ जुड़ के काम करना, ये हमारे लिए लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस प्योरली फाइनेंशियल गेन हम नहीं कर रहे, ये स्ट्रैटेजिक पर्पस के भी काफी कर रहे हैं।
श्योर. अच्छा, जो आपकी पार्टनरशिप है जैसे स्नैक्स गेम्स के साथ, आपके क्या और भी इस तरीके की बातचीत चल रही है इंटरनेशनल गेम डेवलपर्स के लिए to publish their games in multiple regions?
जरूर। तो एक तो हम गेम जो इंडियन गेम डेवलपर है उसके उनके लिए हम इंडिया में पब्लिश करेंगे एंड इवेंचुअली उनके गेम्स हम बाहर विदेश में भी लेके जाएंगे। दूसरी तरफ जो विदेशी गेम डेवलपर्स हैं उनके हम इंडिया में उनके गेम्स लेके आएंगे और उनको यहाँ लोकलाइजेशन और लोकल सपोर्ट काफी देंगे। तो both ways we will be working.
हम्म तो इसमें आप कितना इन्वेस्टमेंट्स देख रहे हैं, जैसे जो आप इंटेंड करते हैं invest in some of these games?
हमारा एक से तीन करोड़ लगभग पर गेम इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। दूसरी तरफ जो हमारा एम एंड ए स्ट्रेटेजी रहता है, जो पब्लिशिंग प्लेटफॉर्म के अलग है, उस पे हमारा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो काफी लार्जर रहता है इससे।
Okay sure. अच्छा, ये पहली बार है सर जैसे कि Nazara publishing other forms of gaming जैसे PC, web three, VR besides mobile gaming जा रहा है। अगर ये uh, वाकई रूट आप लेने वाले हैं तो आप देख रहे हैं अपॉर्चुनिटी इन अदर फॉर्मेट्स?
जरूर, गेमिंग में काफी नए नए टेक्नोलॉजीज आ गए हैं और ये काफी डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज है और हमें इंश्योर करना है कि नज़ारा ये सभी प्लेटफॉर्म्स में अवेलेबल है और हम कंज्यूमर को कोई भी प्लेटफॉर्म से रीच कर पाए। तो जैसे आपने बोला जो वेब थ्री गेमिंग है, वर्चुअल रियलिटी है, मेटावर्स है, ये सब पीसी है, इंडिया में पीसी गेमिंग भी काफी चल रहा है। तो ये सब प्लेटफॉर्म्स में हम गेम्स पब्लिश करेंगे, बट प्राइमरी प्लेटफॉर्म हमारा मोबाइल मोबाइल फोन रहेगा।
ओके, ऑल्सो जो आपने रिसेंटली रेज किया 510 करोड़ रुपए financing from SBI mutual fund, Zerodha को फाउंडर निखिल कामत से, um, कहाँ यूटिलाइज हो रहे हैं ये फंड्स, थोड़ा सा हमें आइडिया देंगे? आपने शेयर होल्डर अप्रूवल तो साढ़े सात सौ करोड़ का लिया था, तो और मनी भी आप जो रेज करना चाहेंगे वो किस टाइम पर करेंगे?
जरूर।
फ्यूचर फंड इनफ्लोज का यूटिलाइजेशन क्या है सर?
सो, हमारा प्राइमरी यूटिलाइजेशन इन फंड्स का मर्जर्स एंड एक्विजिशंस में हम काफी गेम डेवलपर्स के साथ डिस्कशंस में हैं जिनके पॉपुलर गेम्स है और अच्छे खासे रेवेन्यूज और प्रॉफिट्स हैं, तो उसमें हम जरूर पैसा निवेश करेंगे। ई स्पोर्ट्स एक फास्ट ग्रोइंग स्पेस है, तो हम ई स्पोर्ट्स कैटेगरी में भी जरूर इन्वेस्ट करेंगे। और जो एडिशनल फंड रेज है अप्रोक्सीमेटली 240 करोड़ का, वो अभी हम जब भी अच्छा एक्विजिशन हमें मिलेगा उस टाइम रेज करेंगे।
नीतीश, तो क्लियरली आप जिस तरह से अपॉर्चुनिटीज़ इस बिजनेस में देख रहे हैं, ग्रोथ देख रहे हैं, वो प्रॉमिसिंग है। आप जिस तरह से फंड रेज कर रहे हैं और इन्वेस्टमेंट्स भी आप करना चाह रहे हैं, एक हमें सेंस मिल रहा है कि आप बुलिश हैं, ये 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 सेक्टर भी ग्रो करेगा, आपकी कंपनी भी ग्रो कर रही है। लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगी आपकी strategy to grow your digital ad revenue, जिस तरह से आप ऑफरिंग्स दे रहे हैं, एडवर्टाइजिंग क्योंकि बहुत बड़ा रोल प्ले करता है आपके business and overall revenue contribution में, तो इस फॉर्मेट्स में कैसे आप देख रहे हैं एड रेवेन्यू और एड जो आप वहाँ से अटेन कर पा रहे हैं, वहाँ पे किस तरीके की प्राइसिंग एंड मार्जिन इम्प्रूवमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं?
देखिए, जो डिजिटल एडवर्टाइजिंग स्पेस है, हर साल जो जितना पैसा ट्रेडिशनल से डिजिटल में काफी जाते जा रहा है और वो एक मैक्रो ट्रेंड है जिसमें हम लोग खेल रहे हैं। उसी में जो गेमिंग में एडवर्टाइजिंग होती है और जो गेमिंग में कंजम्पशन हो रहा है, क्योंकि आज के दिन हर हफ्ते आठ से बारह घंटे लोग गेम्स खेल रहे हैं, तो एक काफी अटेंशन स्पैन है कि गेमिंग में जो खेलते हैं और एक इंटरैक्टिव फॉर्मेट है, अनलाइक लीनियर टीवी और पैसिव वॉचिंग। यहाँ आप कंटिन्यूअसली गेम में इंटरैक्ट कर रहे हैं तो आपका अटेंशन काफी रहता है गेम में। तो एक एडवर्टाइजिंग के लिए बहुत ही अच्छा मीडियम है और उसमें हमारी खुद की एक एडटेक कंपनी है डेटा वर्क्स करके, जिस जिसके पास काफी प्लेटफॉर्म्स और टूल्स बने हुए हैं और, और काफी बन रहे हैं जो हमें ऑप्टिमाइजेशन कर पाए और यील्ड हमारी बढ़ाते जाए। तो हमें लगता है कि आने वाले सालों में एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू गेमिंग में काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, एक स्ट्रॉन्ग रेवेन्यू ड्राइवर रहेगी। तीस से चालीस परसेंट गेमिंग की रेवेन्यू एडवर्टाइजिंग से आएगी और इसीलिए हम उस पर काफी फोकस लगाए रखें।
और आपसे जो आपने एक्विजिशंस की बात की है, आ, मैं ये जानना चाहूँगी, क्लियरली आप काफ़ी एग्रेसिव है, ऑन अ लुकआउट है, काफ़ी इन्वेस्टमेंट्स भी वहाँ आप करने की बात करें, तो कितने एक्विजिशंस हम एक्सपेक्ट करेंगे, किस वर्टिकल में हम कर सकते हैं, ज्योग्राफी क्या है जो आप मैप कर रहे हैं, क्योंकि आप अलग अलग बिजनेस गेमिंग के जो आपने एलिमेंट्स बताए उसमें आप एक्सपेरिमेंट भी कर रहे हैं, आप आगे बढ़ रहे हैं, नए नए फॉर्मेट्स निकाल रहे हैं, तो कहाँ हम देखेंगे आपको इन्वेस्ट करते हुए? कुछ है जो इमीडिएटली क्लोज होने वाला है?
हम दो एरियाज हम दो एरियाज में काफी फोकस्ड हैं। एक जो कोर गेमिंग डेवलपमेंट स्टूडियोज है, जो काफी पॉपुलर गेम्स बनाते हैं, उनकी खुद की गेमिंग आईपी रहती है एंड उनका बिजनेस या तो विदेश में रहता है, यूएस जैसे मार्केट्स में, या इंडिया में रहता है। ऐसे स्टूडियोज को खरीदने में हम काफी इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और काफी लोगों के साथ काफी एडवांस डिस्कशंस में है। उसके अलावा जो ई स्पोर्ट्स सेगमेंट है उसमें काफी तेजी और स्पेशली हमारे कंट्री में हमें लगता है कि ई स्पोर्ट्स काफी बड़ा हो जाएगा जहां से अभी है, और उसमें भी हम काफी इन्वेस्टमेंट्स करेंगे। तो ये दो कैटेगरीज में हमारा काफी फोकस है और बातें हमारी काफी चल रही है। कुछ महीनों में हमें कुछ अचीवमेंट होना चाहिए एक्विजिशंस के फ्रंट पे।
ओके, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग यहाँ पर हम आपकी तरफ से अनाउंसमेंट्स देख सकते हैं एक्विजिशंस को लेकर। बहुत बहुत शुक्रिया नितिश हमसे जुड़ने के लिए और समझाने के लिए दर्शकों को आपके जो नए फॉर्मेट्स हैं उसका क्या मीनिंग है और आगे कंपनी का क्या है आउटलुक।